कोविड के नए variant omicron के खतरे के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को संबोधित करते हुए एक अच्छी खबर दी है। पिछले काफी दिनों से बच्चों की वैक्सीन और बूस्टर डोज के आने का इंतजार किया जा रहा था। पीएम मोदी ने इस इंतजार को खत्म कर दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घोषणा की कि 15 से 18 साल के बच्चों के लिए वैक्सीनेशन 3 जनवरी 2022 से शुरू कर दिया जाएगा। इससे स्कूल जाने वाले बच्चों को संक्रमण से बचने में मदद मिलेगी। वहीं हेल्थ केयर और फ्रंटलाइन वर्कर्स को 10 जनवरी से वैक्सीन की बूस्टर डोज दी जाएगी। देश की बुजुर्ग आबादी जो पहले से ही किसी बीमारी से पीड़ित है और 60 साल की उम्र से ज्यादा के लोग हैं, उनके लिए डॉक्टरों की सलाह के बाद बूस्टर डोज 10 जनवरी 2022 से मिलनी शुरू हो जाएगी।
साथियों, 15 साल से 18 साल की आयु के बीच के जो बच्चे हैं, अब उनके लिए देश में वैक्सीनेशन प्रारंभ होगा। 2022 में 3 जनवरी को सोमवार के दिन से इसकी शुरुआत की जाएगी। ये फैसला कोरोना के खिलाफ देश की लड़ाई को तो मजबूत करेगा ही, स्कूल कॉलेजों में जा रहे हमारे बच्चों की और माता-पिता की चिंता भी कम करेगा।